सोची कैसा लगेगा तुम्हारे घरवालों को जब उन्हें ये पता चलेगा कि किसी एक इंसान के चक्कर में आके तुमने अपनी पूरी संदगी को भरबात कर लिया खुदी सोच कर देखो ना पहले कितने अच्छे थे हर चीज में पढ़ाई में लिखाई में काम में हर चीज में अच्छे थे तुम्हें मुझे भी पता है और तुम्हें भी पता है ये चक्कर क्या है ये मांजरा क्या है और तुम खुद भी इस चक्कर से बाहर निकलना चाह आतली तुम्हारे तॊहीं पेड़िंगे मुझा unions मृक्ति सुक्ति तुम्हारे अलावा। अन्यना मुझे इसलिए कि अर्षा होता है पीड़ा होती तकलीफ होती है सकति लिएकिन किसी बहुतひ हूं और किसी भी हailing दॉक् olur के पैस चली जाओ अभी के अभी उस चोट को ठीक नहीं कर पाएगा वो कितनी पी अच्छी दवाई देदेगा दवाई खाना पड़ेगा समय लगेगा और वो समय तुम्हें देना पड़ेगा उस घाओ को ठीक करने के लिए समय देना पड़ेगा इस बात को याद रखना और जितना बड़ा घाओ उतना जादा समय लगेगा अब इस घाओ को ले कर बैठे रहोगे और रोना रोते रहोगे कि मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ वो हो गया वो मुझे छोड़कर चला गया या चली गई तो हमेशा के लिए ऐसे ही रह जाओगे हर इंसान की जंदगी में यह दुग तकलीफ है लेकिन जो इसका रूनार नहीं रोते हैं वही जंदगी में आगे बढ़ते हैं मुझे पता है कि तुम्हें उसकी याद आ रही होगी और तुम उसे अपनी जंदगी में वापस चाहते हो लेकिन याद रहना रिष्टों की माला ये एक बार टूट जाए और उसे वापस बनाओगे तो वो छोटी पढ़ ही जाएगी तो अब ये सब फाल्तू की बाते सोचने की वजाए ये सोचो कि अपनी जिंदगी में आगे कैसे बढ़ना है कहा था ना उसने तुमें कि तुम अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते तुमसे कुछ नहीं होने वाला तो क्या सही साबित कर दो के उसे क्या सच में तुम वैसे ही हो जैसे वो तुमारे बारे में सोचते थे कि तुम जिन्ने की में कुछ नहीं करके दिखा सकते और यदि Nobel में ये सच है कि तुम में हिम्मत नहीं है तो बंद कर दो इस वीडियो को क्योंकि सुनने से कोई मतलम नहीं है लेकिन यदि आखें अंदर कुछ बनने की कुछ कर दिखाने की तो इस वीडियो को तब तक देखना तब तक देखना जब तक कि तुम्हारा खोया हुआ संबान तुम खुद से वापस न ले लो याद है ना कितना जलील किया गया था तुम्हें तुम्हें तुम्हारी वकाद याद दिलाए गई थी अब ये तुम्हारी उपर निरबर करता है कि तुम्हें भूल जाना है वो सब या फिर उन्हें उनकी वकाद याद दिलाना है मुझे नहीं पता कि तुम खुद का कितना संबान करते थे खुद को कितने इज़त देते थे लेकिन आज की बाद याद रखना खुद का संबान सबसे बहले है यदि तुम्हें लग रहा है कि भूलना मुश्किल है और नहीं भूल पाओगे तो कौन कह रहा है भूलने को मत भूलो अपने आपको आगे बढ़ाओ और इतना आगे बढ़ाओ कि पूरी प्रत्वी पर चाहे वो कहीं भी हो जब तुम सफल हो तो तुम्हारी सफलता की गूंज उसके कानों में सुनाई पड़े तो चलो एक काम करो जिसे भी अपनी सफलता की गूंज दिखाना चाहते हो बताना चाहते हो उसके नाम का पहला अक्षर कॉमेंट बॉक्स में जाके लिखो और अपने आप से वादा करो कि अब तुम नहीं रोगे रोएंगे वो जो तुम्हें रूलाने आए थे यही बात दिल तक पहुची हो तो शेयर कर देना अगले वीडियो में फिर मिलते हैं साइन इंगा